नमस्कार दोस्तों, इस समय की एक बेहद बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। दिल्ली पुलिस ने पहलवानों को हिरासत में लिया, दूसरी तरफ किसानों ने मोर्चा खोल दिया है। तमाम बॉर्डर पर हलचल तेज हो गई है। जी हां दोस्तों, पूरी खबर को विस्तार से बताते चलें उससे पहले अगर आप लोग भी पहलवानों के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि आज यहां पर केंद्र सरकार की तानाशाही दिल्ली के अंदर देखने को मिल रही है। दिल्ली के जंतर मंतर से नई संसद की ओर कूच कर रहे पहलवानों को हिरासत में लेने के बाद अब पुलिस ने जंतर मंतर पर लगे पहलवानों के टेंट को भी उखाड़ फेंका है। जंतर मंतर पर फिलहाल कोई भी नहीं है। यहां धरना दे रहे सभी पहलवानों और प्रदर्शनकारियों को पुलिस हिरासत में ले चुकी है। बस में बैठा करके सभी को पुलिस अपने साथ यहां पर ले गई है। दरअसल दोस्तों, पहलवानों ने आज जंतर मंतर से नई संसद की ओर मार्च के साथ ही महापंचायत का ऐलान किया था। महापंचायत होने से पहले पुलिस ने पहलवानों को हिरासत में ले लिया और यहां तक कि तमाम पहलवानों को पुलिस ने सड़क पर घसीटा भी है। बताते चलें, पहलवान बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट, साक्षी मलिक सहित तमाम यहां पर पहलवान हिरासत में लिए गए हैं, जिसके बाद वहां पर हड़कंप मच गया, क्योंकि हजारों की संख्या में दिल्ली की तरफ किसान भी कूच कर रहे हैं, जिनको बॉर्डर पर रोक दिया गया है और वहां पर धारा 144 लागू की गई है, जिस पर राकेश टिकैत ने सरकार को चेतावनी भी जारी कर दी है और कहा है कि जल्द ही देश के अंदर एक बड़ा आंदोलन होने जा रहा है। ये यहां पर कहना है राकेश टिकैत का। इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने निकल के आई दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।